अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अबडेट आप तक पहुँच सके सबसे जागा गलती है सरकार के आला अधिकारियों की जो मुख मंत्री को गलत आख़ले दे रहे हैं मुखमंत्री प्रती दिन अपनी 11 टीम के साथ बैठा करते हैं और उस बैठा के बताते हैं कि हमारे पास वर्तमान में ना बैड की अब कमी है ना ही आकसीजन की कमी है और ना ही किसी इंजेक्शन या दवायों की कमी है जबकि ये सारे आकड़े मुखमंत्री द्वारा जो बैठा के लिए पान पांच गुना मेंगा इंजेक्शन लगाता काला बजारी पर बिक रहा है सरकार को चाहिए कि जितने भी आला अधिकारी है सब का नंबर और साथ ही अपना एक परस्नल नंबर भी जंता के सामने पब्लिक करना चाहिए ताकि सरकार को पता चल सके कि जो उनके आला अधिकारी रिपोर्ट दे रहे हैं वो किस हद तक सही है और किस हद तक गलत है उत्तर प्रदेश की इस्तिती बहुत भयावा है आक्सीजन के अभाव में बेड के अभाव में इलाज के अभाव में और तमाम दबाईयों के अभाव में लोग लगातार अपने जान को खो रहे हैं अस्पतालों के बाहर ऐसे तमाम द्रिश से आ रहे हैं कि मरीज आक्सीजन के अभाव में इलाज के अभाव में भरती होने के अभाव में तरब तरब के मर रहे हैं अंधेर नगरी चोपट राजा मुक्यमंत्री भड़े बोले पन के सिकार हैं और ऐसी कटिन परिस्तिती में भी जापूरा उत्तर प्रदेश रोज डर की स्तिती में जी रहा है कौन अपने जीवन को खोदेगा ऐसी परिस्तिती में अभी भी वो लगातार लोगों के प्रति संबेदना के बजाए बेट इलाज दवाई आक्सीजन वेंटिलेटर उपलत कराने के बजाए अभी भी हवा बाजी में, हेडिंग मैनेजमेंट में, ब्रांडिंग में, इवेंट में मस्पूल है मुकम्तरी जी बार बार कर रहा है कि आक्सीजन पेड वेंटिलेटर रेम्टे सीविल इंजेक्सन की कम ही नहीं है मैं मुख्यमंत्री जी को खुली चुनोती देता हूँ कि जो अधिकारी आपको लगातार या फिडवायक दे रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में आक्सिजन वेड वेंटिलेटर रेंडेस सीविर इंजेक्शन की कोई कमी नहीं है मुख्यमंत्री जी मीडिया में टीवी पर पेपरों में एक अपना गोपनिय नंबर जारी करें साथी उन अधिकारियों का जो उनको फिडवायक दे रहे हैं उनका भी नंबर जारी करें ताकि उत्तर प्रदेश के जिन लोगों को बेड की आक्सिजन की वेंटिलेटर की जरूर आथा है रेंडी सीवर इंजेक्शन की जरूर आथा है वो असपस्ट रूप से दिखाई दे सके उनके समझ चा सके कि उत्तर प्रदेश के लोगों को इसकी कितनी जरूर आता है जूद बोलना बंद करें मुख्यमंत्री देश के प्रदेश के लोगों को धोखा देना बंद करें मुख्यमंत्री RT-PCR की टेस्टिंग घटा दी गई है क्यों घटाया उत्तर प्रदेश के सभी जन्पदों पर कांटेक्ट ट्रेसिंग नहीं किया जा रहा है यानि जो लोग संक्रमी था है उन संक्रमित लोगों के संपर्क में आने वाले लोगों का कोई टेस्टिंग नहीं हो रहा है आकिर जाज क्यों नहीं किया जा रहा है इस चेन को तोड़ने में बीमारी को रोकने में आकिर इस तरह के कारे सरकार क्यों नहीं कर रही है कोई लेना देना नहीं है कंट्रोल रूम में फोन करके पता करें क्या किसी को इलाज की, दवाई की, बेड की, आक्सीजन की, वेंटिलेटर की या रेम्डे सिविर या दवाईयों की कोई उपलब्दता वहां से हो पा रही है एसकी अपने खुला सा किया और पाँच बार गाजियाबाद में लखनव में और तमाम जगह से छापे मार के रेम्डे सिविर जो इंजेक्शन है उसको बरा मत किया और असपश्ट तोर से कहा कि उत्तर प्रदेश में या इंजेक्शन दस गुने अधिक दाम में बिकरा है अभी कल ही जासी के पेपर में असपश्ट रूप से पत्रकार सातियों ने छापा था एक एक लाख रूपया में रेम्डे सिविर इंजेक्शन लोगों में बेचा जा रहा है बड़े पैमाने पर इसकी खरीद फरुक्त की जा रही है उनकी अधिकारी कहा कुमकरणी नीद में सोय है उनकी ही संस्था उनकी ही जाच जेंसी लगतार भी पोर्ट दे रही है नीजी अस्पतालों में अभी सीधी भरती नहीं अभी भी रिफराल लेटर सीमो का चाहिए जो बड़े लोग है भी आईपी लोग है उनके लिए सारे दरवाजे खुले हैं गरीब के लिए कोई दरवाजे नहीं खुले हैं आपको याद होगा इनी के एक आजमगर के परत्यासी नाम में नहीं लेना चाहूंगा पीजी आई में भरती हुए और सेलफी लोड करके सेलफी लेते हुए लोड करते आएं अगर वो ठीक थे तो पीजी आई में उनकी भरती हुई और जो गरीब है अस्पतालों के बाहर पीजी आई रामनोलो या बलरामपुर जितने अस्पताल दिये गए हैं वहां तड़ब तड़ब के मर रहे हैं और सरकार चुप चाप मौन बनी पड़ी हुई है जो सरकार ही आखरे दिये जा रहे है उसमें यह कहा गया है कि कल लखनव में तेरा मौद गाजियाबाद में छो मौद और रोज लगबग दो सो लोगों का दावा कर रहे है अभी गाजियाबाद में चले जाए वहां समसान धाग पर असपष्ट रूप से एक कागज की तक्ति साथी ही है जिसमें कहा गया है कि यहां पर समसान धाग पर जगा नहीं है दा संसकार के लिए वैसा कुंड में चले जाए तमाम जगहों से रजिस्टर निकाल ली दिये जहां पर रोजदा संसकार हो रहे है वहां की वास्तु किस्तिती क्या है रोज लगबग हज्जारों लोगों से अधिक लोगों की मौते हो रही है और सरकार जूटे पाखंड घमंड और अब भी आकडों की बाजिगरी में लगी हुई है तीन विधायक जो सरकार के थे अभी वो काल के गाल में समा गए उन्होंने मुक्कमंतरी को पत्र लिखा डक्र हर्जबर्दंजी को पत्र लिखा उन्होंने तमाम अधिकारियों से संपर के साधा परिवार वालों कारों अभाई के हमने फाइप केडी पर लगटार फोन किया तमाम मुक्कमंतरी के अधिकारियों को फोन किया किसी ने फोन नहीं उठाई किसी ने उनकी बात नहीं सुनी और इलाज के अभाव में, ICU बेड के अभाव में, इंजेक्शन के अभाव में लोगों ने दम तोर दिया जो सरकार अपने बिधायकों को नहीं बचा सकती लालत है ऐसी सरकार पर लालत है ऐसी ब्यवस्था पर पिस्व ने माना है उत्तर प्रदेश में कोविड की सबसे अच्छी ब्यवस्था बेड़ लाग बेड हमने तयार किया है कहा है वो बेड धर्म के धर्मार्थ, संत और महंत इस तरह लोगतंतर के मंदिर में जूट बेड़ लाग बेड कहा है क्यों नहीं आज में वस्ता है वेंटिलेटर की आक्सीजन की जबाब दे मुख्य मंतरी जबाब देना पड़ेगा आपको उत्तर प्रदेश की जंता को उत्तर प्रदेश की जंता जानना चाहती है कि आपने लोगतंतर के मंदिर में कैसे जूट बोला आप कहते हैं कि जो प्रणाद मंत्री जी कहते हैं जि भारत को 20 सुगरू देख बिस सुने माना है ये कौन से 20 सुगरू है जिस 20 सुगरू के इस्तिती में जहां देश में आक्सीजन पैदा होता है सबसे बड़ी संक्या में और वहां आक्सीजन में ट्रकों की इस्तिती ना होने के कारण लोगों को आक्सीजन के अभाव में दम तोरना पड़ रहा है टोन है उसका जिम्मदार वैक्सीन भारत में बनता है भारत सबसे बड़ा देश है वैक्सीन बनाने वाला 23 करोन की जनता उत्तर प्रदेश की है 97 लाग वैक्सीनेशन हो पाया आकिर 22 करोन लोगों को वैक्सीन कब तक लग पाएगा कौन इसका जबाब देगा सरकार को इसका जबाब और जिम्मदारी लेना पड़ेगा सुप्रिम कोर्ट में हाई कोर्ट में अभी सरकार को फटकार लगाई मेरा काईदा वरना कोई काईदा नहीं इस तरह के घमंड की बात इस तरह के बढ़ फोलेपन की बात सरकार सब कुछ नहीं हो सकती सरकार को विपच्छ के सुप्रिम कोर्ट के हाई कोर्ट की बात को सुननी होगी जन्ता की भावनाओं की बात को सुननी होगी हमारे नेतादडी रहों गादीजी ने जब इन्हें सला दिया था उस समय सरकार ने उस पर कोई बात नहीं सुनी और आज जिसका नतीजा है कि पूरा देश उत्तर प्रदेश आज इतनी बड़ी तरास्दी जेला है और सरकार और सरकार के मंत्री और मुख्मंत्री माम बने हुए है बड़बोलेपन में घमंड में सत्ता के नसे में इस तरह मखदूर है कि लोगों के जान जीवन से सरकार का क कोई लेना देना नहीं है आप कहते हैं कि विपच्छ राजनीत कर रहा है आपदा की घड़ी है विपच्छ को राजनीत नहीं करना चाहिए हम पूछना चाहते हैं कि पहली बार जब आया तो उस समय आपदा था और आपदा के समय आपने प्रबंद किया उस समय उत्तर प्रद उस समय पैदा ला रहे थे या लोगों को घर जाना था उस समय दवाई उस समय तमाम जो भी सरकार के निर्देश आदेश आए पूरा भी पचाब के साथ खड़ा था मेरा मानना है यह आपदा आपके द्वारा लाई गई है अगर सकेंड बेब आया है उस समय आपने इलाज की बेवस्था नहीं की उस समय अस्पताल की बेवस्था नहीं की बेड की बेवस्था नहीं की आक्सिजन की बेवस्था नहीं की सारे प्लांट बंद रहे बैग्यानिकों ने भी सख्यों ने कहा कि आप प्लांट को चालू कर यह क्यों नहीं किया आपने जान बूचकर आपने इस आपदा को लाया है जिसका नतीजा है कि आजुक्तर प्रदेश की जनता लगातार मर रही है और आप अभी भी अपने बरबोले पंद से कहीं पीछे नहीं दिख रहे हैं हमारे तमाम आईयस अधिकारी अभी आज के पेपर में था कि बरिष्ट आईयस दीपक दिर्वेदी काल के गाल में समागई लाज के अभाव में और भी तमाम अधिकारी रोज मर रहे हैं अखिर इसका जिम्मदार कौन है तमाम हज्जारों लोगों ने अपने जान गवाई य जनपट के तमाम हिस्सों में कोई RTC PCR की ब्यवस्था नहीं है कहीं कोई जाच नहीं हो रही है अकिर इस घड़ी में जहां आपको जाच करना चाहिए था जहां इलाज का प्रबंद कराना चाहिए था वहां आपकी कोई ब्यवस्ता नहीं है 6-6 दिन लग रहे हैं लोगों का RTC PCR की जाच होकर आने में अकिन छो दिन वो मरीद ऐसे तैसे तरफ रहा है और बाद में इलाज के अभाव में तमाम गाओं में आक्सिजन के अभाव में लोग मर रहे हैं और गाओं में भी एक सन्नाटा सा फारा हुआ है मैंने पिछले दिनों अपने जनपद अपने छेतर में देखा रोज बड़े पैमाने पला से निकल रही है और वो लोग सारे लोगों का आरोप है कि आक्सिजन के अभाव में हम दम तोड़ रहे हैं गाओं में सरकारी स्पतालों में नजाज की ब्यवस्ता है ना अक्सिजन की किल्लक बड़े पैमाने पर फलती जा रही है और आपके द्वारा कोई उपाय नहीं किया जा रहा है रेंडी सीवेर इंजेक्शन की कोई सप्लाई नहीं है इसलिए आक्सिजन प्लांटों पर लंबी लाइन लगी हुई है होम आइसलेशन में राने वाले लोगों को आक्सि उग्री का यह बयान है कि उत्तर प्रदेश में इससे ज्यादा आक्सिजन की सप्लाई पिछले समय कभी नहीं हुई मैं कहना चाहता हूँ इस बड़बोलेपन अधिकारी को कि पिछले समय ऐसी आपना भी कभी नहीं आई पिछले समय इतने आक्सिजन के लोगों की ज़रु भी नहीं पड़ी जब जरूरत थी तो आपने इंतजाम नहीं किया और आज लोग रोज मर रहे हैं और आप आज भी हेडिंग मैनेजमेंट इवेंट और बड़बोलेपन के सरकार पूरी तरह अपने आपको लगी हुई है हमारी नेता प्रियंका गांदी जी ने चार सुझाओ दिये कि सभी स्वास्त कर्मी फ्रंट लाइन वर्करों के लिए आर्थिक पैकेज की सरकार घोसड़ा करे कोरोना संक्रमर वो मौद न छुपाए समसान कबरिस्तान नगन निकायों की जानकारी को लेकर पारदर्स्ता सर कार बताए सभी बंद किये जा चुके कोवीड अस्पतालों की देख बाल केंद्रों में फिर से तुरंत अब्सुचित कर यूद दस्तार पर आक्सीजन युक्त बेड़ की उपलबता कराए जी ने कहा कि अभी जो मुक्मंत्री जीने सदन के भीतर कहा था कि हमने डेड़ ल ओफिस पे पड़ा हुआ है जेड़ लाग बेड़ के हमने इतजाम कर लिये हैं और आज की हम इस तरी देखें जो कोवीड के पॉस्टिव मरीज हैं उनकी इतनी संख्यानी जोस्ताल जाना चाहते हैं अधिकांस लोग होम आइसोलेशन में हैं तो मुक्मंत्री छूटा है इ उत्तर प्रदेश में जो 30-40 साल पहले अस्पटाल बने थे वो अस्पटाल पहले से मौझूद है उनके बेड़ पहले से मौझूद है चूकि सरकार ने कोई बेड़ नहीं बनाया हमने पहले का हमको सर्मिन्दा होना पड़ता है कि हमने जिस मुक्मंत्री का चाहन उत्तर प साइकड़ों पत्रकार, साइकड़ों साहित्रकार, IES, IPS, डॉक्टर, कई सारे स्वास्त कर्मी, कई सारे पुलिस कर्मी, कोबिट के कारण खोए हो उस मुक्मंत्री के हुँ से, खास्त और से संत मुक्मंत्री के हुँ से, ये सुभा नहीं देता, उत्तर प्रदेश में सब ठ या सोचल मीडिया पर संत मुख्ध मंत्री के लिए जो लोग अपनी पीडा को प्रेक कर रहे हैं, संत के बजाय उन्हें जिन सब्दों का इूज़ कर रहे हैं, ये उन्हें के लिए हम उन सब्दों को भेजते हैं. दूसरा एक देश के पधार मंत्री जी ने बड़े जोर सोर से कहा था हम पूरे देश में 162 ऑक्सीजन के प्लांट लगाएंगे जिनमें उत्तर प्रदेश को 9 ऑक्सीजन प्लांट लगाने थे उत्तर प्रदेश में ऑक्सीजन प्लांट का घोटाला हुआ है इतने समय भी जाने के बाद भी एक Oxygen Plant आट महने पहले गोफड़ा हुई थी एक भी Oxygen Plant नहीं जुरू किया गया है जिस PGI को सरकार कहती है Oxygen Plant है वो Trauma Center का Oxygen Plant है हर स्प्ताल के लोंग पे होता है उसे उस तरह के Oxygen Plant शुरू करने होते है इस Oxygen Plant में जो नो लगने थे PM Relief Fund के पैसे से लगने थे उत्तर प्रदेश के इस Oxygen Plant का योगदान है उत्तर प्रदेश के मुख्मंत्री को जन्ता को बताना पड़ेगा और जिस तरह से उत्तर प्रदेश में लासों के आकड़ों को छुपाया जा रहा है यह भी सर्मिंदा करता है इनको पूरे देश में COVID है पूरी दुनिया में COVID है लेकिन ऑक्सिजन के लिए, बेड के लिए, रेम्जीवर के लिए, दवाओं के लिए अगर कहीं हाहाकार मचा है इनके आपणों को छुपाने के लिए तो सिर्फ सिर्फ उत्तर प्रदेश मचा हुआ है और अंतिन बात आपसे कहूँगा मुक्तमंत्री ने हेल्प लाइन नमबर जारी किये है सारे हेल्प लाइन नमबर मेरे पास है अगर आप में से कोई पत्रकार साथी चाहे हम सोचल मीडिया पर लाइप करते हैं और चीजों पर लाइप करते हैं आप जिस नमबर को कहिए हम लोग बिधायक है हम और अब द्रग जी हमें सम्मिधान ने विस्षिसादिकार दिया है अगर कोई अदिकारी हमारा फोन न उठाए तब उसे पिस्षिसादकार सम्मिधिके माध्यम से वहाँ तलब कर सकते हैं हम तलब करेंगे जब हमारा प्रदेश जीवित रहेगा हमारे अधिकारी हमारे अधिकारी डॉक्टर आप नम्मर बताएए, जिस अधिकारी का जो मुखमिन्तिर काराले नम्मर जारी किये है जो हेल्पलाइन नम्मर सरकारी जारी हुए है मैं अपने नम्मर से मिलाओंगा और एक अधिकारी उस फोन को नहीं उठाएगा आप सब की जानकारी के लिए मैं पहले CMO लखनव को ही फोन करता हूँ CMO लखनव का फोन उठेगा इस बात को मुझे लगता नहीं इस बात की कोई गैरंटी है घंटी आपके सामने जा रही है यह घंटी आपके सामने जा रही है जिसको इसके बाद एक नंबर तो मैंने पने मन से यह डाइल किया है जितने भी नंबर है कुछ डॉक्टर जिनके विक्टर दिष्टे हो जो उस तर फोन उताते हो कुछ अच्छे डॉक्टर भी है वो उन डॉक्टरों को धन्यवाद देता हूँ कई सारे अच्छे डॉक्टर है जो पॉपर रिस्पांस करते है बहतरी से इंपजान करते हैं जो उनके पसका है यह फोन रूटता है इससे बड़ा प्रमाण और आपको नहीं मिल सकता है तो मुझे लगता है उत्तर प्रदेश में अभी तक हम सुनते थे जपोर संथी की कहानी उत्तर प्रदेश पहली बार जपोर संथी मुक्मंत्री देख रहा है जो सिर्फ बाते करता है काम करना नहीं जानता है वहीं कॉंग्रेस के प्रेस कॉंफरेंस के दोरान धीपक सिंग जो की कॉंग्रेस की विधायक भी है वही मुझू थे अजेकवाल ललू ने जिस तरीके से सरकार पर निशाना सादा तो वहीं दूसरी ओर धीपक सिंग ने मौके पर ही प्रसवारता में तबाम पत्रकारों के सामने भी सरकार के जो काम है उस पर भी निशाना सादा उन्होंने मौके पर ही लखनों के CMO को कॉल किया ये दिखाने के लिए कि उनका कॉल उटता है या नहीं और यही हुआ जब दीपक सिंग ने लखनों के CMO को कॉल किया तो वह कॉल उठा ही नहीं पूरे रिंग गई और कड़ गया वहीं दीपक सिंग ने बताया कि जब एक विदायक कॉल कर रहा है उसका कोई response नहीं मिल रहा है तो आम जनता क्यों response क्यों मिलेगा सरकार अगर इसी तरीके से नंबर जारी करता ही रहेंगी लेकिन एक भी नंबर नहीं उठता है और अगर गलती से कोई नंबर उठ भी गया तो उसमें एक ही ही जवाब मिलेगा कि आपकी complaint नोट कर ली गई है बहुत ही जल्दी आपसे संपर किया जाएगा उसके बाद संपर का कोई समय में धारित नहीं है की कॉल आईगी या नहीं आईगी दीपक सिंग अजय कुमार ललू दोनों ने मिलका सरकार के कामों को लबह पूरा गलत न कारते हुए सरकार पर इशाना भी साधा लखनों से प्रवाशाक्षी की लिए देवन परताप सिंग झालड़ देव साधा लंग पर इशाना भी स्प्सरों से अलू अजय की लिए झालड़ को ले दोनी क्माना भी से और दिए्या नहीं है